नमस्कार साथियों, आज हम जो क्लास टेंथ का पेपर हुआ है 2023 में 822 dx इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखेंगे जो आपको खंड आ में पूछे गए थे। तो चलिए बिना समय को वेस्ट किए हुए तो देखिए, आपका पहला क्वेश्चन है परिमेय संख्या। तो इसमें आपका जो ऑप्शन नंबर है वह बी बिल्कुल करेक्ट है। इंग्लिश में भी आप इसे देख सकते हैं। उसके बाद दूसरे क्वेश्चन का आपका सेकंड ही आंसर सही होगा और थर्ड का डी आपका आंसर बिल्कुल सही है। फोर्थ का आपका ट्वेल्व यानी डी आंसर यहाँ भी सही है और फिफ्थ यहाँ भी आपका ट्वेल्व डी ऑप्शन सही होगा। और समीकरण जो आपका पूछा है सिक्स्थ क्वेश्चन, उसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। बिल्कुल कम टाइम में मैं आपको सभी आंसर का आंसर बता दूंगा यहाँ। तो सेवन्थ का डी, फोर्थ और एट्थ का ऑप्शन नंबर डी आपका एक बार फिर सही है। और नौवें क्वेश्चन की अगर बात करें तो वन रेशियो टू इसका आंसर आएगा। आप सॉल्व करके देख सकते हैं कि सॉल्व करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। उसके बाद जो आपका दसवां क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। उसके बाद ग्यारहवें क्वेश्चन में आपका बी ऑप्शन सही होगा, चार रेशियो फाइव। उसके बाद बारहवां जो क्वेश्चन है इसे आप सॉल्व करेंगे तो इसका आएगा वन रेशियो वन। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका तेरह, जिसमें आपका सी ऑप्शन नंबर बिल्कुल एक सही होगा। उसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन, फोर्टीन्थ क्वेश्चन है आपका, उसमें आपका बी ऑप्शन सही हुआ, पैंतालीस सेल्सियस और कॉमा तीस सेल्सियस। चलिए उसके बाद जो आपका पंद्रहवां क्वेश्चन है उसमें आपका अठारह आंसर बिल्कुल सही आएगा। सॉल्व करके देख सकते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम में ये सॉल्व हुए हैं। उसके बाद जो सत्रहवां क्वेश्चन है उसमें इक्कीस पॉइंट फाइव यह आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अठारह, इसमें सी ऑप्शन सही होगा यानी कि चौबीस। उन्नीस में के अंतर्गत आपका तीन माइनस फाइव यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। उसके बाद जो ट्वेंटीवा क्वेश्चन है उसमें भी बी ऑप्शन सही होगा। तो आइए आगे जो खंड बा है इसे अपने आप से आपने अच्छी तरह से सॉल्व किया होगा। अब इन वो लोगों के लिए मैं यह शो कर देता हूं जो बाद में देखेंगे कि 2023 में आपका बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन कैसा पूछा गया था। उसके बाद आप बताएं पेपर आपका कैसा गया है, कितना सरल था, कितना कठिन था, कौन-कौन से क्वेश्चंस में आपको दिक्कत आई है। और जो लोग मैथ से डरते हैं वो शुरू से ही मैथ को कवर कर करके तो देखिए इस पर इस प्रकार का आपका जो क्वेश्चन पेपर है वह काफ़ी अच्छा देखने में तो लग रहा है। और आप लोग बताइए कि आपने किस प्रकार से किया था इसे सॉल्व। तो देखिए आपका लास्ट पेज बचा है जो इंग्लिश हिंदी दोनों में कवर अप है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।